तो फ्रेंड्स, अभी तक हम लोगों ने रिलायबिलिटी के बारे में पढ़ा, रिलायबिलिटी के सारे कॉन्सेप्ट्स हम लोगों ने कवर किया। अब आता है ACCEPTANCE SAMPLING, जो हम लोग का नेक्स्ट टॉपिक है, जिसका नाम है ACCEPTANCE SAMPLING। जैसा कि नाम से समझ में आ रहा है, एक्सेप्टेंस का मतलब ये है कि कुछ कोई चीज़ ऐसी है जिसको कि हमको एक्सेप्ट करना है, और सैम्पलिंग का मतलब ये है कि कुछ सैम्पल्स बनाने होंगे। इसका मतलब ये है, समझना है कि जैसे कि मान लीजिए कि आपके पास ये एक पूरा, आपने कोई कुछ मैन्युफैक्चरिंग करना है जिसमें कि आपको आप इनपुट कुछ करा रहे हैं और इस इनपुट से कुछ आपको आउटपुट मिल रहा है, सपोज करिए। तो अगर आप कुछ अगर आउटपुट अगर उससे क्रिएट करा रहे हैं फ्रॉम इनपुट, तो जो आपका इनपुट रॉ मटेरियल है उसके अंदर डिफेक्ट पीसेस, डिफेक्टिव पीसेस हम लोग ना ले करके जाएँ, जिससे कि हमारा जो आउटपुट हो वो अच्छा स्मूथ हो। इसके लिए जो टेक्नोलॉजी है हमारे पास उसको हम लोग क्या बोलते हैं, ACCEPTANCE SAMPLING। ठीक है। अब देखिए, एक सिंपल सी चीज़ है कि जब हमारे पास अगर सपोज करिए कि ये लॉट साइज है, और अगर इस लॉट साइज के अंदर ये एक लॉट साइज है जिसमें कि एन इज इक्वल टू हम लोग का लॉट है, उसके अंदर जब हम लोग का ये स्मॉल एन का मतलब आइटम्स हैं, जब स्मॉल, जब छोटे नंबर के आइटम्स होते हैं, कम, कहने का मतलब है कि एक आइटम, दो आइटम, तीन आइटम, पाँच आइटम है। सपोज करो आप मार्केट में गए, आपके पेरेंट्स ने बोला कि वन के जी एप्पल लेकर के आओ। आप मार्केट में गए, वहाँ पे फाइव एप्पल्स थे, आपने फाइव एप्पल्स को चेक किया, आपने उसको अच्छे तरीके से, अ, इंस्पेक्ट किया, इंस्पेक्ट करने के बाद आपको लगा कि हाँ इनकी क्वालिटी ठीक है, आपने परचेज कर लिया। बाय द वे उसमें से अगर एक पीस खराब रहा तो आप उसको रिप्लेस करके दूसरा पीस निकाल लेंगे। तो यहाँ पे आपने क्या किया, आपने सारे एलिमेंट्स को ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट आपने चेक किया, आपने यहाँ पे हंड्रेड परसेंट चेकिंग की थी। पर अगर देख लो कि अगर, अगर एन इज इक्वल टू अगर लॉट साइज है और जिसके अंदर की जो नंबर ऑफ कंपोनेंट है small N is equal to suppose करो फाइव हंड्रेड यूनिट्स हैं, तो फाइव हंड्रेड यूनिट्स हम लोग एक साथ तो नहीं कर सकते हैं। रीज़न क्या है फाइव हंड्रेड यूनिट्स का क्यों नहीं एक साथ कर सकते हैं? क्योंकि आपको काफ़ी ज़्यादा लेबर लगाना पड़ेगा, ठीक है, आपका काफ़ी ज़्यादा क्या हो जाएगा, टाइम कंज्यूम हो जाएगा, है ना, और ये काफ़ी कम्बरसम एक्टिविटी हो जाएगी, यानी काफ़ी हेक्टिक एक्टिविटी हो जाएगी, काफ़ी ज़्यादा ये हेक्टिक एक्टिविटी हो जाएगी। इसके अलावा हो सकता है कि आप डिमांड को फुलफिल ना कर पाएँ, यानी कि अगर आप प्रोड्यूसर हैं तो आप कभी नहीं चाहेंगे कि आप बहुत बड़े लॉट साइज़ को एक एक करके इंस्पेक्ट करें। तो आप करेंगे क्या उस कंडीशन में, जैसे कि सपोज करो आपको ट्वेंटी के जी शुगर लेना होता है या टेन के जी अगर आपको मान लो लेना है, अ, कोई भी ऐसा चीज़ जो कि आप, जैसे कि आप मान लो वीट लेना है, राइस लेना है, तो आप क्या करते हो, छोटा सा सैंपल निकालते हो, छोटे सैंपल को प्रॉपरली इंस्पेक्ट करते हो। अगर आपको लगता है कि हाँ ये सैंपल अच्छा है तो आप क्या करते हो, आप गो अवे, अ, आप गो का साइन देते हो, और अगर वो नहीं आपको पसंद आए तो आप क्या करते हो, उसको रिजेक्ट कर देते हो। सेम चीज़ हम लोग को यहाँ पर ही पढ़ना है, ACCEPTANCE SAMPLING वही कॉन्सेप्ट है जो कि वहीं से निकला हुआ है, बेसिक कॉन्सेप्ट जो कि एलिमेंट्री लेवल से जैसा हम लोग आज तक करते आ रहे हैं।
ये काफ़ी आसान टॉपिक है और दोस्तों ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक भी है। अब देखिए इसके अंदर ये जो कॉन्सेप्ट था वो किसने दिया था, ये डॉज एंड रोमिंग का दिया हुआ कॉन्सेप्ट है, ये हम लोग पहले पढ़ चुके हैं जब हम लोगों ने डेवलपमेंट पढ़ा था। तो इसके बारे में इसको बोला जाता है कि it is a technique in which random sample, इसमें ध्यान देना होगा कि रैंडम सैंपल का मतलब ये हुआ कि 500 के लॉट साइज के अंदर, 500 का जो लॉट साइज है उसके अंदर हम लोग 20 आइटम्स, 30 आइटम्स, 50 आइटम्स अपने हिसाब से हम लोग पिक करते हैं, ठीक है। Is drawn on the basis of this random size the decision of acceptance और रिजेक्शन is taken. अब आपने सैंपल लिया, अब, अब सैंपल लेने के बाद अगर आपको पसंद आया है तो ठीक है, आप उसको एक्सेप्ट कर लेंगे, अगर आपको पसंद नहीं आया तो क्या कर देंगे, उसको रिजेक्ट कर देंगे। अब जो इंस्पेक्शन होता है वो इंस्पेक्शन जो है वो बेसिकली टू टाइप्स का होता है। एक तो होता है हंड्रेड परसेंट इंस्पेक्शन, जिसका कभी हम लोगों ने बात किया, एक होता है सैम्पलिंग इंस्पेक्शन। हंड्रेड इंस्पेक्शन को एक बार और देख लेते हैं। हंड्रेड परसेंट इंस्पेक्शन ये कहता है कि जितने भी आइटम्स हैं, सपोज करिए आपके बॉक्स के अंदर n is equal to five hundred अगर आइटम्स हैं तो स्मॉल एन की भी वैल्यू यहाँ पे हो जाएगी 500 आइटम्स की। अभी मैं बता रहा हूँ स्मॉल एन कैपिटल एन क्या है। इसका मतलब ये है कि 100% जब आप इंस्पेक्शन कर रहे हैं तो आप हर एक आइटम को प्रॉपरली चेक कर रहे हैं, इसलिए उसको क्या बोलेंगे कि इसलिए ऑल आर वेरीफाइड और चेक्ड, ठीक है। अगर हर एक आप चेक करेंगे तो काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली मेथड भी हो जाएगा, इसलिए ये क्या हो जाएगा, लेस कॉस्ट इफेक्टिव, ये लेस कॉस्ट इफेक्टिव मेथड हो जाएगा। इसके बाद handling by inspector can bring defect. Inspector यानी कि जो भी पर्सन, अगर मान लीजिए कर, अगर सपोज करिए जो इंस्पेक्ट कर रहा है उसको इंस्पेक्टर हम बोलते हैं। अब अगर सपोज करिए कि, अ, कांच के बल्ब रखे हुए हैं, ग्लास की बॉटल रखे हुए हैं, कुछ ऐसे प्रोडक्ट हैं जो कि हम कैसे हैं, जो ख़राब हो सकते हैं टच करने से, ठीक है ना, टच सेंसिटिव जैसे कुछ चीज़ें अगर हैं। फॉर एग्जांपल ग्लास बल्ब हम लोगों ने ले लिया, थर्मोमीटर्स ले लिया जैसे कि, तो इनमें प्रॉब्लम क्या हो गई कि अगर आप इंस्पेक्ट करो, इंस्पेक्ट करने के बीच में ही हो सकता है कि कुछ डिफेक्ट आ जाए, तो अगर वो डिफेक्ट आ गया तो क्या है, वो भी आपके लिए एक लॉस हो गया। तो इसलिए हम लोग क्या करते हैं, हंड्रेड परसेंट इंस्पेक्शन हम लोग को थोड़ी सी प्रॉब्लम महसूस होगी। इसके अलावा can't be used because product have chances to destroy while inspection किया। जब जब भी इंस्पेक्ट हम लोग कर रहे हैं, इंस्पेक्ट करने के दौरान क्या हो सकता है कि उसको डिफेक्टिव होने के चांसेस बढ़ सकते हैं, इसलिए हम लोग क्या करते हैं, हंड्रेड परसेंट इंस्पेक्शन नहीं करते हैं। अब आते हैं सैम्पलिंग इंस्पेक्शन के ऊपर कि सैम्पलिंग इंस्पेक्शन देखिए क्या होता है। तो सैम्पलिंग इंस्पेक्शन होता है जिसके अंदर, जैसे कि नाम समझ में आ रहा है कि इंस्पेक्शन, इसके अंदर हम लोग क्या करेंगे, inspection of a सैंपल। हम लोग एक सैंपल लेंगे एक बड़े से लॉट में से, उसको हम लोग इंस्पेक्ट करेंगे। तो सैम्पलिंग इंस्पेक्शन का मतलब ये हो गया कि जैसे आप सपोज करो कि ये आपका एक पूरा बॉक्स है जिसके अंदर की total n is equals to suppose करो 500 आइटम्स हैं इसके अंदर, एक रैंडम नंबर है कि 500 अलग अलग बल्ब्स रखे हुए हैं। अब हम लोग को जब इसको, इसकी जब सैम्पलिंग करानी होगी तो हम लोग क्या करेंगे, इन 500 आइटम्स में से एक छोटा सा सैंपल हम लोग बना लेंगे, ठीक है। छोटा सैंपल का मतलब यह है कि सपोज करिए एन की वैल्यू हम लोगों ने ले लिया है 20 आइटम्स का, तो 500 आइटम के बॉक्स में से हम लोगों ने 20 आइटम्स को पिक कर लिया, ठीक है। अब उस, अब हम लोगों ने क्या किया कि एक ECCEPTANCE नंबर डिसाइड किया। ECCEPTANCE नंबर का ये होता है कि जैसे कि आप मार्केट में गए और मम्मी ने बोला कि अगर 10 आइटम्स लेके आने हैं और 10 में से मैक्सिमम आप 3 डिफेक्टिव ही ले सकते हो, तो मम्मी के अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा, C is equal to three क्या हो गया, ये ECCEPTANCE नंबर हो गया कि इतना ही नंबर आप एक्सेप्ट करना चाहते हैं, इससे ज़्यादा अगर डिफेक्टिव आ गया तो हम एक्सेप्ट नहीं करेंगे, ठीक है। तो सी एक ECCEPTANCE नंबर हो गया। अब मान लीजिए कि आपके स्लॉट साइज में डी जो आ गए वो आपके डिफेक्ट आ गए, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि देखिए डिसीजन कैसे लिया जाता है। डिसीजन लेते हैं कि अगर number of defects is less and equals to C. अब नंबर ऑफ डिफेक्ट्स का मतलब ये हो गया कि सपोज करिए डी की वैल्यू इसमें से आ गई zero comma one comma two comma three out of twenty items. अगर out of small n is equals to twenty items जो आपने लिया था, ये जो 20 आइटम्स आपको यहाँ पे दिख रहा है, अगर इस 20 आइटम्स में से अगर आपके 3 से कम डिफेक्ट हैं या 3 तक डिफेक्ट हैं या 3 तक डिफेक्ट हैं, तो आप क्या करेंगे, आप उस कंडीशन में इसको एक्सेप्ट कर लेंगे। तो अगर, अगर डी की वैल्यू, क्योंकि क्या हुआ कि ECCEPTANCE नंबर आपने कितना दिया हुआ है, 3 दिया हुआ है, अब आपके डिफेक्ट 0 1 2 3 अगर आ गए हैं, ये लेस एन इक्वल्स टू 3 आ रहा है, आप उस कंडीशन में क्या करोगे, एक्सेप्ट कर लोगे लॉट साइज को, जो भी आपका लॉट रहेगा। लॉट को एक्सेप्ट करने का मतलब ये है कि आप क्या एक्सेप्ट करोगे, n is equals to 500 items आप एक्सेप्ट करके ले आओगे, ठीक है। अब आता है कि अगर आपके डिफेक्ट जो हैं वो greater than equals to C हैं, ठीक है, greater than only not equals to, greater than C है, तो अगर वो ग्रेटर देन सी का सिंबल है, इसका मतलब ये है कि आपके डिफेक्ट 4 5 6 और कहाँ तक मैक्सिमम जाएगा, आपका लॉट साइज, अरे आपका सैंपल साइज क्या है, स्मॉल एन जो आपका सैंपल है, अगर आपने स्मॉल एन जो लिया है, अगर स्मॉल एन आपका सैंपल है, तो आपका सैंपल साइज के हिसाब से मैक्सिमम कितना जा सकता है, 20 तक जा सकता है। तो अगर आपके डिफेक्ट जो हैं वो क्या है, वो ग्रेटर देन 3 है, तो आप क्या कर दोगे, पूरे के पूरे लॉट को रिजेक्ट कर दोगे आप, हम लोग क्या करेंगे उस कंडीशन में पूरे पूरे लॉट को रिजेक्ट कर देंगे। कहने का मतलब ये है कि अगर कैपिटल एन जो था, एक और एग्जांपल हम लोग अभी थोड़ी देर में देखेंगे, जैसे सपोज करो कि आपका कैपिटल एन था यहाँ पे 500 आइटम्स का, जो कि पूरा लॉट था, ठीक है, पूरा बॉक्स के अंदर आइटम्स, और आपको सपोज करो बॉक्स को परचेज करने गए हो। अब बॉक्स का पूरा पूरा हंड्रेड परसेंट इंस्पेक्शन हम लोग नहीं कर रहे हैं, हम लोग क्या कर रहे हैं, एक छोटा सा सैंपल ले रहे हैं, उसके अंदर यानी कि ट्वेंटी आइटम्स का सैंपल ले रहे हैं। अब उस ट्वेंटी आइटम्स के सैंपल के लिए एक एक्सेप्टेंस नंबर डिसाइड कर ले रहे हैं कि थ्री से ज़्यादा डिफेक्टिव नहीं होना चाहिए। अब हम लोगों ने डिफेक्ट गिनने चालू किए, अगर डिफेक्ट हमारे ज़ीरो वन टू थ्री तक आए तो हम लोगों ने लॉट को एक्सेप्ट कर लेना है, क्योंकि हमारे जो नंबर ऑफ डिफेक्ट आ रहे हैं वो एक्सेप्टेंस नंबर से कम आ रहे हैं। अगर हमारे डिफेक्ट सपोज करो आप कि थ्री से ज़्यादा है, यानी कि फोर से लेकर के जो भी आपने छोटा सा सैंपल लिया था उसका साइज कितना साइज था, ट्वेंटी आइटम्स का, तो थ्री से ले, फोर से लेकर के और ट्वेंटी तक अगर आपके डिफेक्टिव पीसेस आ गए हैं तो क्या हो गया, आपके एक्सेप्टेंस नंबर से ज़्यादा हो गया। अगर वो ज़्यादा हो गया नहीं क्या, क्या कर दोगे आप, आप लॉट को रिजेक्ट कर दोगे, ठीक है। अब एक एग्जाम्पल आप देखिए, कैपिटल एन की वैल्यू थी यहाँ पे हंड्रेड, स्मॉल एन था ट्वेंटी, एक्सेप्टेंस नंबर की वैल्यू दी गई थी फोर। तो देखिए अब यहाँ पे आप कैसे डिसीजन लेंगे। अगर मान लीजिए कि आपके डिफेक्ट जो है, सबसे पहला आपका क्या होता है rule, D is less and equals to C. अगर हमारे डिफेक्ट जो रहेंगे zero one two three comma four, अगर इतने डिफेक्ट रहेंगे, ये हमारे डिफेक्ट्स हैं, तो हम लोग क्या करेंगे, पूरे के पूरे एक्सेप्ट कर देंगे हंड्रेड आइटम्स को, एक्सेप्ट हंड्रेड आइटम्स, ठीक है। पर अगर हमारे डिफेक्ट जो है वो ग्रेटर देन सी है, कहने का मतलब है फाइव सिक्स से लेकर के कितना जाएगा मैक्सिमम, ट्वेंटी आइटम्स तक जा सकता है। उस कंडीशन में हम लोग क्या कर देंगे, रिजेक्ट कर देंगे स्लॉट को, ठीक है। तो हम लोगों को केवल डी और सी को फोकस करना है। एक्सेप्टेंस नंबर से कम हुए डिफेक्ट या उसके इक्वल हो गए एक्सेप्ट करो, अगर उससे ज़्यादा हो गए तो आप रिजेक्ट करो। अब आते हैं सैम्पलिंग रिस्क के बारे में पढ़ते हैं थोड़ा सा, कि सैम्पलिंग कर रहे हैं तो कुछ तो उसके अंदर रिस्क भी हो सकता है, क्योंकि ऐसा तो नहीं है कि अगर मान लीजिए कि पूरा का पूरा लॉट है 500 आइटम्स का है, तो ऐसा भी तो हो सकता है कि जो आपने उसके अंदर टोटल डिफेक्ट सपोज करो, एक एग्जांपल से हम लोग समझ लेते हैं इसको। अगर n is equals to five hundred items थे, ठीक है, और ये इसके अलग-अलग प्रोडक्ट्स हैं सपोज करिए, ठीक है। अब अगर सपोज करो आप कि ये जो आइटम्स थे ये डिफेक्टिव पीसेस थे, आपने जो सैंपल लिया था n is equals to twenty का लिया था, सपोज करो इसमें टोटल डिफेक्ट जो थे इस सैंपल के अंदर n is equals five hundred में ये थर्टी थे, आपने लिया सैंपल ट्वेंटी का, आपने एक्सेप्टेंस नंबर दिया फाइव, और हो सकता है कि स्मॉल डी जो आपके आ गए हैं वो टेन आ गए, तो ये भी तो हो सकता है कि आपका बाकी लॉट बहुत अच्छा था, आपके पास केवल टोटल डिफेक्ट कितने थे, थर्टी थे आउट ऑफ कितने, फाइव हंड्रेड। लेकिन एक्चुअली में हुआ क्या कि जो ज़्यादा डिफेक्ट थे वो कहाँ पे आ गए, वो ज़्यादा से ज़्यादा डिफेक्ट आ गए फर्स्ट सैंपल के अंदर ही। तो अगर सैंपल के अंदर ही आ गए तो क्या हो सकता है कि आपने अच्छा लॉट तो बनाया ही था, लेकिन हुआ क्या, अगर प्रोड्यूसर ने क्या किया, अच्छा लॉट तो बनाया था लेकिन वो रिजेक्ट हो गया। तो अगर वो रिजेक्ट हो जाएगा, अगर एक अच्छा लॉट, तो किसका रिस्क हो जाएगा? If a good lot is rejected, इस पॉइंट पे थोड़ा सा फोकस करना, इसको रिजेक्टेड को थोड़ा आप ध्यान रखना, हम लोग क्योंकि जब आगे आएगा तो आपको समझ में आएगा। अगर एक अच्छा लॉट रिजेक्ट हो जाता है तो उसको बोलते हैं प्रोड्यूसर का रिस्क, क्योंकि वो प्रोड्यूस कर रहा है उस चीज़ को। आप उसको क्या करेंगे, आप उसको नहीं एक्सेप्ट करेंगे क्योंकि डिफेक्ट आ गए हैं आपके पास। डी is equal to ten आ गया, ये ग्रेटर देन फाइव, आप क्या कर दोगे, इसको रिजेक्ट कर दोगे। ऑल्दो जो प्रोड्यूसर ने बनाया था वो प्रोडक्ट बहुत अच्छा बनाया था, क्योंकि उसमें टोटल डिफेक्ट कितने थे, ओनली थर्टी थे। बट आप ये कह लो कि, कि किसी भी तरीके से out of thirty ten defective pieces पहले ही सैंपल में चले गए बाय लक। तो जो प्रोड्यूसर है उसका अच्छा लॉट जो रहेगा वो क्या हो जाएगा, रिजेक्ट हो जाएगा। सिमिलरली अगर बैड लॉट इज एक्सेप्टेड, अगर एक, अगर एक बैड लॉट का मतलब ये समझिए कि अगर same N is equals to five hundred items के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं, ठीक है। अब इसके अंदर भी हमारे ढेर सारे प्रोडक्ट्स हैं। प्रॉब्लम क्या था कि अब यहाँ पे जो टोटल डिफेक्टिव पीसेस थे, सपोज करो आप वो हंड्रेड आइटम्स थे, आपने क्या किया, small N is equals to ये हंड्रेड आइटम्स है, सपोज करो आप ज़्यादा डिफेक्टिव पीसेस थे इसके अंदर। अगर आपने small N is equals to twenty items लिए, ठीक है, ACCEPTANCE नंबर आपने डिसाइड किया फाइव का, ठीक है, लेकिन जो आपने जो सैंपल लिया, और जो आपने सैंपल लिया था ट्वेंटी आइटम्स का, उसमें सपोज करो आपके डिफेक्ट्स केवल चार ही आ गए, ठीक है, तो लॉट जो है वो तो बहुत ही बुरा है, लॉट जो है उसके अंदर काफ़ी सारे डिफेक्टिव पीस है, लेकिन बाय शीयर लक क्या हुआ कि जो बैड लॉट था उसमें क्या हुआ कि जो डिफेक्टिव पीसेस थे वो कम से कम आए आपके सैंपल के अंदर। तो कम से कम अगर सैंपल के अंदर आ गए तो इसका मतलब क्या हुआ कि कंज्यूमर जो है, तो दोस्तों अभी तक हम लोगों ने जो चीज़ें पढ़ी थी उसमें हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा, प्रोड्यूसर रिस्क के बारे में पढ़ा और कंज्यूमर रिस्क के बारे में पढ़ा। अब ACCEPTANCE SAMPLING के अंदर फर्दर देखते हैं और क्या-क्या चीज़ें होती हैं। तो ACCEPTANCE SAMPLING के अंदर क्या है कि ये एक चीज़ क्या है, ये किस टाइप का मेथड है, ये एक स्टैटिस्टिकल मेथड है। It is an important field of statistical quality control, ठीक है। इसको एस क्यू सी का फुल फॉर्म होता है स्टैटिस्टिकल क्वालिटी कंट्रोल। तो ये क्या है, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फील्ड है स्टैटिस्टिकल क्वालिटी कंट्रोल का। इवन आज के डेट में बहुत सारी इंडस्ट्री जो हैं वो स्टैटिस्टिकल क्वालिटी कंट्रोल के ऊपर काम करती हैं, क्योंकि जब भी, भी हम लोग टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट जब टॉपिक पढ़ेंगे तो टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट पढ़ने के हम लोग को समझ में आएगा कि सारी टेक्निक्स को यूज़ करके हम लोग क्या करते हैं, इस समय क्वालिटी के ऊपर काम करते हैं। अब देखिए हम लोगों ने पढ़ा था कि इसको डॉज एंड रोमिंग ने बनाया था। कब बनाया था? 1924 के आसपास बनाया था, ठीक है। सेकेंड वर्ल्ड वॉर में बुलेट्स की टेस्टिंग में इसको यूज़ किया जाता था। एक्चुअली होता क्या था कि बुलेट उस समय क्या होता था कि काफ़ी सेकेंड वर्ल्ड वॉर आपको पता होगा काफ़ी लंबे टाइम तक चला, छः साल तक चला। तो उसमें क्या होता था कि बहुत ही ज़्यादा बड़े लेवल पे मैन्युफैक्चरिंग होती थी। अब एक बात बताओ, अगर आपके पास अगर मान लो कि वन लाख बुलेट्स हो, टेन लाख बुलेट्स हो, तो आप हर एक आइटम तो नहीं चेक कर सकते। उसमें क्या होता था, लॉट बाई लॉट होता था, लॉट को ACCEPTANCE SAMPLING के मेथड से चेक किया जाता था। तो उस समय ज़्यादा पॉपुलराइज हुआ था सेकेंड वर्ल्ड वॉर के टाइम पे during the testing of bullet. इसके बाद इसको क्या बोलते हैं, also known as middle of the road. Middle of the road का मतलब ये होता है कि हम लोग क्या कर रहे हैं, हंड्रेड परसेंट इंस्पेक्शन भी नहीं कर रहे हैं और हम लोग क्या कर रहे हैं, ज़ीरो परसेंट इंस्पेक्शन भी नहीं कर रहे हैं। तो हम लोग क्या कर रहे हैं, एक बीच का एक एवरेज हम लोग बना के चल रहे हैं, जिससे कि हम लोग का लॉट आता है, जिससे कि हम लोग प्रॉपर लॉट को एक्सेप्ट कर पाते हैं, ठीक है। अब देखिए जो नेक्स्ट चीज़ हम लोग को इसके बारे में पढ़नी है वो ये है कि difference between ACCEPTANCE SAMPLING for attributes and variables, की एट्रीब्यूट्स और वेरिएबल के लिए जो सैम्पलिंग होती है उसमें क्या डिफरेंस होता है, ठीक है। तो जब हम लोग ACCEPTANCE SAMPLING फॉर एट्रीब्यूट्स के बारे में बात कर रहे हैं तो पहले ये जानना ज़रूरी है कि एट्रीब्यूट क्या होता है। तो दोस्तों एट्रीब्यूट वो होता है, वो फीचर्स होते हैं, फीचर्स आपको पता है डायमेंशन ऑफ क्वालिटी के अंदर, those features that can be only counted, मतलब आप इनको केवल काउंट कर सकते हैं। आप क्या कर सकते हैं, इनको केवल काउंट कर सकते हैं, आप इनको क्या कर सकते हैं, मेजर नहीं कर सकते हैं। उनको आप क्या बोलेंगे, उसको आप बोलेंगे कि these are attributes. For example देख लो आप, कलर है, कलर को काउंट नहीं किया जा सकता, नंबर ऑफ डिफेक्ट्स, ठीक है ना, सॉरी कलर आप काउंट कर सकते हैं कि कितने बॉल्स रेड कलर के हैं, कितने बॉल्स ब्लू कलर के हैं, कितने बॉल्स ग्रीन कलर के हैं, ठीक है। सिमिलरली नंबर ऑफ डिफेक्ट्स आप काउंट कर सकते हैं। अब देखिए वेरिएबल क्या होता है, वेरिएबल जो होते हैं वो वो फीचर्स होते हैं, they are those features that can be measured. For example length हो गया, वेट हो गया, ये सारी चीज़ें क्या हो सकती हैं, हमारे पास एक प्रॉपर स्केल रहता है, हम लोग के पास क्या होगा, एक प्रॉपर स्केल रहेगा, और साथ में हम लोग के पास क्या रहता है, वेट मेजरिंग मशीन रहता है, वेट मेजरिंग मशीन रहेगा। तो इन सारे इंस्ट्रूमेंट की मदद से हम लोग क्या करेंगे, हम लोग चेक कर लेंगे कि हम लोगों का क्या है फीचर, जो वेरिएबल है वो कैसा है, ठीक है। तो अब देखिए अगर अब एट्रीब्यूट्स और वेरिएबल्स अगर हम लोग को समझ में आ चुका है तो हम लोग ये करने जा रहे हैं कि ACCEPTANCE SAMPLING फॉर एट्रीब्यूट्स और ACCEPTANCE SAMPLING फॉर वेरिएबल्स में क्या डिफरेंस होता है। देखिए जो फर्स्ट पॉइंट है एट्रीब्यूट्स का वो ये है कि एट्रीब्यूट्स जो हैं जिनको कि हम लोग क्या नहीं कर सकते हैं, जिनको कि हम लोग मेज़र नहीं कर सकते हैं, केवल हम काउंट कर सकते हैं। तो काउंट कर सकते हैं तो उसको किससे करते हैं, गो और नो गो गेज पे बेस होता है ये। अब ये गो गेज और नो गो गेज क्या होता है आपको बाद में समझ में आएगा जब हम लोग एट्रीब्यूट्स के बारे में पढ़ रहे होंगे। यहाँ पे क्या होता है वेरिएबल्स का हम लोग कंटिन्यूअस मेजरमेंट करते हैं। कंटिन्यूअस मेजरमेंट अभी थोड़ी देर पहले हम लोगों ने देखा कि इसका मतलब ये होता है कि कोई भी स्केल या वेट या इन सारे इंस्ट्रूमेंट की मदद से हम लोग क्या करेंगे, उसको मेज़र कर लेंगे। फिर देखिए अगर एक लॉट है और किसी लॉट के अंदर अगर बहुत ज़्यादा डिफेक्ट्स हैं तो क्या हो जाता है, इसको हम लोग रिजेक्ट कर देते हैं एट्रीब्यूट्स वाला। अगर बहुत ज़्यादा डिफेक्ट होगा तो ऑब्वियसली अगर, अगर डी की वैल्यू बहुत ज़्यादा हाई हो जाएगी और सी से ज़्यादा हो जाएगी, हमारे ACCEPTANCE नंबर से ज़्यादा हो जाएगा अगर सी का वैल्यू, तो हम लोग क्या कर देंगे, ऑब्वियसली रिजेक्ट कर देंगे उसको। सिमिलरली अगर मान लीजिए कि आपका ये जो है वेरिएबल्स जो हैं, वेरिएबल्स को हम लोग कैसे मेज़र करते हैं, वेरिएबल्स को मेज़र करने का तरीका होता है मीन और स्टैंडर्ड डिविएशन की मदद से। एक एग्जांपल, बेसिक एग्जांपल मैं आपको समझा देता हूँ। जैसे सपोज करो कि कोई, अ, शाफ्ट आपने बनाया है जिसका साइज है 20 प्लस 0.02 माइनस 0.02, ठीक है। तो इसका, इस शाफ्ट का जो अपर लिमिट होगा, जिसको हम लोग क्या बोलेंगे, यूएल बोलेंगे, इसका वैल्यू कितना हो जाएगा, इसका वैल्यू हो जाएगा 20.02 mm, ठीक है। और जो इसका लोअर लिमिट होगा वो क्या हो जाएगा, 19.98 mm हो जाएगा, ठीक है। अब जब आप लोगों ने मैथमेटिक्स, जब बेसिक मैथमेटिक्स पढ़ा होगा तो उसमें नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कर्व के बारे में पढ़ा होगा, बेल टाइप का कर्व होता है, ठीक है। उसमें देखिए जब बेल टाइप का कर्व जो होता है वो हम लोग का कुछ इस शेप का होता है, ठीक है, ये हो जाता है। यहाँ पे जो आती है वैल्यू वो मीन वैल्यू होती है, मीन वैल्यू कितनी है, 20 की, ठीक है। इसके बाद एक अपर लिमिट होता है और एक लोअर लिमिट होता है। जो, जो इस साइड की वैल्यू है या इस साइड की वैल्यू है उसको हम लोग कैसे डिनोट करते हैं, z into sigma से डिनोट करते हैं, स्टैंडर्ड नॉर्मल वेरिएट। तो ये x बार ये माइनस जेड सिग्मा है और ये वाली वैल्यू जो है वो प्लस जेड सिग्मा है। ये होती है लोअर लिमिट, ये होता है अपर लिमिट। अब मान लो कि आपने, अगर आप प्रोडक्शन इंजीनियर हो या आप, आप मान लो कि आप आईएएस के अंदर आप ऑफिसर बन गए हो और आप कहीं भी, भी सीबीडब्ल्यूडी के अंदर पोस्टेड हो, नेवल क्वालिटी कंट्रोल के अंदर पोस्टेड हो, इंडियन रेलवेज के अंदर पोस्टेड हो, तो उससे क्या होगा कि या आप डिफेंस services के अंदर हो, जिस भी सर्विस के अंदर अगर आप पोस्टेड हो, तो उसमें क्या होगा कि आपको बहुत सारे शाफ्ट बनाने होंगे, ऑर्डर देने होंगे, आपको नहीं बनाने होंगे, आपको ऑर्डर देने होंगे। अगर आप मैनेजर हो ठीक है। और अगर जो ऑब्जेक्ट्स आए हैं अगर उनकी लिमिट सपोज करो इस तरीके से 19.97, 19.98, 19.992, अगर इस तरीके से लिमिट, तो एक बात होता है 19.97 वाला जो आइटम रहेगा वो क्या रहेगा, नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कर्व के बाहर की ओर रहेगा, इधर आएगा तो हम लोग क्या कर देंगे इस आइटम को, इसको हम लोग क्या कर देंगे, इसको हम लोग रिजेक्ट कर देंगे। सिमिलरली अगर इधर कोई आइटम आएगा तो इसको हम लोग क्या कर देंगे, रिजेक्ट कर देंगे। तो क्यों? क्योंकि आप डायमेंशन मेजर कर सकते हो, आप शाफ्ट का डाया मेजर कर सकते हो, वो क्या है, एक वेरिएबल है। अगर वो एक वेरिएबल है तो वो एक मेजरेबल क्वांटिटी है, अगर वो मेजरेबल क्वांटिटी है तो हम लोग उसको कंटिन्यूअस स्केल पे मेजर कर लेंगे। अगर हम उसको कंटिन्यूअस स्केल पे मेजर कर लेंगे तो उसको, उसको सैम्पलिंग करने का उसका एक आसान सा तरीका होता है क्या, नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कर्व पे हम लोग को प्लेस करना है, एक मीन को शो करना है। ये हो गया हम लोग का मीन, ये वाली लाइन हम लोग की मीन हो गई। यहाँ से यहाँ तक क्या होता है, ये हम लोग का जो वेरिएंस होता है, कहाँ से कहाँ तक उसका स्प्रेड है या रेंज बोलते हैं। अगर इसके बाहर की कोई चीज़ लाई करी इस साइड या इस साइड तो हम लोग क्या कर देंगे, उसको रिजेक्ट कर देंगे। ठीक है, I hope कि ये चीज़ क्लियर हो गया है। अब आइए इसके ऊपर चलते हैं, सैम्पलिंग प्लान, कितने टाइप के सैम्पलिंग प्लान होते हैं। तो देखिए जो सैम्पलिंग के अलग-अलग तरीके हैं जो कि डॉज और रोमिंग के टाइम से चल रहे हैं, इनको मेनली हम लोग बोलते हैं single sampling plan, double sampling plan, multiple sampling plan. जैसा कि नाम से ही समझ में आ रहा है, सिंगल सैम्पलिंग प्लान में नंबर ऑफ सैम्पल्स कितने होंगे, इसके अंदर number of sample is equal to 1। Double sampling plan में जो नंबर ऑफ सैंपल बनेगा वो 2, और मल्टीपल सैम्पलिंग प्लान में जो नंबर ऑफ सैंपल होंगे वो समथिंग के होंगे, यानी कि कुछ भी हो सकता है, 3 4 5 6 अलग अलग सैंपल आप ले सकते हो। सैंपल का साइज क्या रखोगे वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, मैं बताऊंगा उसका भी मतलब क्या होता है मल्टीपल सैम्पलिंग प्लान। पहले हम लोग सिंगल सैम्पलिंग प्लान के बारे में देख लेते हैं। सिंगल सैम्पलिंग प्लान हम लोग को पहले हम लोग को थोड़ा समझ में आ चुका है। अगर आप देखो स्मॉल एन की वैल्यू अगेन 500 है, ठीक है। इसमें से हम लोगों ने क्या किया है, एक सैंपल यहाँ से निकाला, ये हम लोग का क्या हो गया, ये वाला पार्ट, ये सैंपल आपने उठा लिया, एन उठाया। सैंपल एन का मतलब हो गया एन आइटम्स हो गए उस सैंपल में। सैंपल कितने हैं एक्चुअली, सैंपल है इसमें, सैंपल सिर्फ एक है। जो सैंपल का साइज है वो सपोज करो 20 आइटम्स का है, ठीक है। यहाँ पे के की वैल्यू जो है वो 1 है। सैंपल का साइज चेंज कर रहा है, सैंपल का साइज 20 आइटम्स का है, लेकिन नंबर ऑफ सैंपल कितना था, एक ही उठाया था ना हम लोगों ने, एक ही सैंपल लिया था। अब देखिए यहाँ पे अगर इस सैंपल में d is equals to, अगर सपोज करो आप नंबर ऑफ डिफेक्ट है और c is equals to acceptance number हो गया, तो देखिए यहाँ पे जो डिसीजन लिए जाते हैं वो पहला ये हो गया, अगर अगर d is less and equals to c क्या करोगे, accept the lot. Second, if D is greater than equals to नहीं, only greater. If C is greater than D is greater than C, then we have to reject the lot. अब ऑलरेडी हम लोग एग्जाम्पल को कर चुके हैं तो हम लोग उसके बारे में नहीं सोच रहे हैं। अब आइए देखते हैं डबल सैम्पलिंग प्लान क्या होता है। डबल सैम्पलिंग प्लान वो होता है जिसके अंदर की जो लॉट साइज रहेगा, तो जैसा कि हम लोग देख रहे थे सिंगल सैम्पलिंग प्लान हम लोगों ने समझ लिया कि किस तरीके से लॉट साइज के अंदर सेलेक्ट करते हैं। अब उसी तरीके से हम लोग डबल सैम्पलिंग प्लान के बारे में पढ़ेंगे। डबल सैम्पलिंग प्लान का मतलब ये होता है कि यहाँ पे k is equals to कितना हो जाएगा, k is equals to two हो जाएगा। K का मतलब क्या हो गया, नंबर ऑफ सैंपल्स। कितने सैंपल्स लिए हम लोगों ने, दो सैंपल्स लेने हैं अब यहाँ पे, ठीक है। जैसे कि n की वैल्यू अगेन हम लोग क्या करते हैं, 500 लेते हैं। अब देखिए हम लोगों ने क्या किया, एक सैंपल यहाँ से लिया N1 जिसकी साइज होगी, और एक जो दूसरा सैंपल हम लोग लेंगे, सपोज करो आप यहाँ से लेंगे, वो N2 हो गया। तो N1 क्या हो गया, N1 हुआ size of sample one. Suppose करो आपने 20 आइटम्स लिए, पहले सैंपल में 20 आइटम्स थे। सेकंड जो था उसमें हम लोगों ने क्या लिया, साइज ऑफ सैंपल 2। कितने आइटम्स हमने लिया, सपोज करो 50 नहीं, थोड़ा छोटा आइटम लेते हैं, 30 आइटम्स आपने ले लिए, दोनों सैंपल आपने कर लिया, ठीक है। D1 का मतलब क्या होता है, ध्यान से आप देखोगे, D1 का मतलब ये होता है कि डिफेक्ट इन सैंपल 1, ठीक है ना। जो पहला सैंपल लिया था जिसके अंदर 20 आइटम्स थे, उसमें कितने डिफेक्ट आ रहे हैं। पहले आपने क्या किया, पहले एक सैंपल भी लिया, फिर दूसरा सैंपल लिया, इसमें 20 आइटम्स लिए, इसमें 30 आइटम्स लिए, टोटल 500 आइटम्स है। 20 आइटम्स इधर है, 30 आइटम्स इधर है, ठीक है। अब D1 का मतलब ये हुआ कि ये जो आइटम्स मेरे पास पहले सैंपल का हैं इसमें कितने डिफेक्ट हैं, ठीक है। D2 का मतलब ही मैं आपको बताता हूँ। D2 का मतलब ये हो गया डिफेक्ट इन कंबाइंड सैंपल, बताता हूं मैं आपको। डिफेक्ट इन कंबाइंड सैंपल का मतलब ये हुआ, ये 20 आइटम्स का सैंपल N1 था, ये 30 आइटम्स का सैंपल N2 था। थोड़ी देर के अंदर समझ में आ जाएगा। मान लो कि अगर इन दोनों को मिला दिया तो टोटल आइटम्स कितने बन गए, N1 plus N2, total items N1 plus N2 बने हैं 50 आइटम्स। मेरे पास अभी सपोज करो 50 आइटम्स हैं, ठीक है। अब इस 50 आइटम्स में से कितने डिफेक्ट आएंगे, अब ये जो दोनों को मिक्स करके बनाया है इसमें कितने डिफेक्ट्स हैं उसको हम लोग D2 बोलने वाले हैं, ठीक है। D2 second sample का नहीं है, D2 combined sample का है। C1 है acceptance number for sample one, और C2 जो है वो क्या है, ACCEPTANCE नंबर फॉर, ध्यान देना, कंबाइंड सैंपल। किसका? कंबाइंड सैंपल का। जो C2 है वो ACCEPTANCE नंबर है कंबाइंड सैंपल का, जो, जो D2 है वो क्या है, डिफेक्ट है कंबाइंड सैंपल का, ठीक है। और कंबाइंड सैंपल का मतलब क्या हो गया, कंबाइंड सैंपल का मतलब हुआ N1 plus N2 कितना हो जाएगा यहाँ पे, 50 आइटम्स का, ठीक है। सपोज करो, लेट्स करो कि हम लोग वैल्यू दे देते हैं, कम-, अ, अगर C1 की वैल्यू पहले लॉट में 5 से ज़्यादा डिफेक्टिव नहीं आने चाहिए, और जो दूसरा लॉट है उसके अंदर हम लोगों ने डिसाइड किया कि 12 से ज़्यादा लॉट नहीं आने चाहिए, ठीक है। अब देखो आप डिसीजन कैसे लिखते हैं। सबसे पहले मैं डिसीजन के रूल्स लिख दे रहा हूँ। सबसे पहला होता है if D1 is greater than C1, ठीक है। अगर D1 की वैल्यू, सबसे पहले आप ये देखो लेस देन पहले साइन लगाते हैं, अगर, अगर D1 की वैल्यू लेस और इक्वल्स टू C1 तो डिसीजन जो रहेगा वो रहेगा एक्सेप्ट द लॉट, यानी कि 500 आइटम्स, ठीक है। अगर D1 की वैल्यू लेस देन C1 आ गई। सेकंड लिखेंगे हम लोग, अगर D1 की वैल्यू C1, अगर D1 की वैल्यू ग्रेटर देन C2 आ गई, अगर पहले ही लॉट में, पहले ही में जो डिफेक्ट है वो कंबाइंड सैंपल के ACCEPTANCE नंबर से ज़्यादा है, मैं अभी डिस्क्राइब करता हूँ, पहले आप देख लो इसको। अगर C2 से ज़्यादा हो गई तो आप क्या करोगे, रिजेक्ट द लॉट। देखिए जो थर्ड डिसीजन रहेगा वो कुछ इस बेसिस पे रहेगा कि D1 जो है वो C1 से आपके बड़ा है, यानी कि ज़्यादा डिफेक्ट आ रहे हैं, बट C2 से क्या है, कम आ रहे हैं। इसको हम लोग इक्वल्स टू का साइन दे देते हैं कि अगर D1 की वैल्यू C2 से कम आ रही है तो अब इस कंडीशन में हम लोग क्या करते हैं, फिर से एक डिसीजन रूल लेते हैं। सबसे पहले हम लोग D2 चेक करते हैं, अगर D2 की वैल्यू C2 से ज़्यादा हो जाएगी, यानी कि कंबाइंड डिफेक्ट जो है वो C2 से ज़्यादा हो जाएँगे, तो फिर से आप क्या कर दोगे, रिजेक्ट द लॉट। और अगर D2 की वैल्यू लेस और इक्वल्स टू C2 आ गई तो आप क्या कर दोगे, एक्सेप्ट द लॉट। अभी मैं समझाता हूँ, देखो क्या करना था आपको। आई होप कि C1, C2, D1, D2 आपको पता है। अब सपोज करो कि, अ, D1 जो थे वो पहले लॉट के डिफेक्ट्स थे, ठीक है, और C1 जो है वो पहले लॉट का ACCEPTANCE नंबर था। अगर C1 की वैल्यू हम लोगों ने कितनी दे रखी है यहाँ पे, हम लोग वैल्यूज लिख लेते हैं। एग्जाम्पल फॉर एग्जाम्पल जो है हम लोग यहाँ पे वैल्यू लिख लेते हैं Capital N is equals to 500, N one is equals to 20, N two is equals to 30, N one plus N two is equals to how much, 50। इसको हम लोग क्या बोलेंगे, कंबाइंड सैंपल। इसको हम लोगों ने क्या बोला, कंबाइंड सैंपल, ठीक है, कंबाइंड सैंपल बोला। अब देखिए सी वन जो था वो क्या है, acceptance number for lot 1, ठीक है, और सी टू जो था वो acceptance number for combined lot है, ठीक है। डी वन डी टू हम लोग अभी चेक करते हैं। अगर देखिए सबसे पहला रूल ये था, सबसे पहले रूल पे आओ गौर करो, अगर D one is less and equals to C one, ठीक है, अगर D one is less and equals to C one, कहने का मतलब ये है कि सबसे पहले हम लोग चेक कर रहे हैं एन वन को, पहले लॉट को, अगर उसके अंदर डिफेक्ट जो है वो एक भी नहीं है, एक है, दो है, तीन है, चार है और पाँच है, केवल इतने ही डिफेक्ट हैं, तो ये क्या है, सी वन से कम है। आप कुछ मत आगे बढ़ो, आप एक्सेप्ट कर लो लॉट को कि आपके ACCEPTANCE नंबर से कम आ रहा है, बहुत बढ़िया, बहुत ही अच्छी बात है। दूसरा रूल पे आते हैं, ये कह रहा है कि अगर D one is greater than C two, अगर पहले ही लॉट में डिफेक्टिव आइटम जो आ रहे हैं आपके वो कितने आ गए, पहले का मतलब कितना साइज है, एन वन का साइज है, कितने आइटम्स हैं, 20 आइटम्स हैं। सी टू की वैल्यू कंबाइंड सैंपल कितनी दी हुई है, 12 दी गई है। इसका मतलब ये है कि 13, 14 से लेकर के कितना मैक्सिमम जा सकता है, 20 मैक्सिमम जा सकता है, क्योंकि पहले वाला जो सैंपल है उसका साइज 20 ही है। अगर ये आ गया, ये क्या है, ग्रेटर देन 12 है, ये वैल्यू ग्रेटर देन 12 है, ये 12 को हम लोग ये लिख लेते हैं यहाँ पे, सी टू ही लिखते हैं अभी यहाँ पे। तो हम लोग क्या करेंगे इस कंडीशन में, रिजेक्ट the lot, हम लोग क्या कर देंगे, रिजेक्ट कर देंगे। थर्ड वाला है, यहाँ से एक्चुअली में स्टार्ट होता है, थोड़ा सा इसका ट्रिकी हो जाता है। अगर क्या बोला है, रूल क्या बोल रहा है, यहाँ देखो आप, सी वन से ज़्यादा है, यानी कि 6 7 8 9 10 11 12 तक है, यानी कि सी टू से छोटा है या इक्वल है, यानी कि अगर डिफेक्ट जो आए मेरे, तो मैं लिख देता हूँ वैल्यू 6 7 8 9 डॉट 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 12, ठीक है। ये क्या है, ये आपकी वैल्यू देखो आप, सी टू से छोटा है और ये क्या है, बड़ा है सी वन से। तो इस कंडीशन में अब क्या होगा कि इस कंडीशन में अब फिर यहाँ पे जाने के बाद दो चीज़ें आएँगी, क्या क्या आएँगी देखो आप फिर से यहाँ पे जाओ, if D two is greater than C two, अब आपने क्या किया, दोनों सैंपल्स को एक साथ मिला दिया।
यहाँ पे हम लोग लिखेंगे नाउ कंबाइन द सैंपल्स।
of 50 items, ठीक है।
50 आइटम्स को हम लोग क्या करेंगे, उसका एक कंबाइंड सैंपल लेंगे। अब उस 50 आइटम्स के अंदर देखिए, अब अगर आपको क्या बोला था D2 की वैल्यू, D2 का मतलब डिफेक्ट हो गया, अगर वो value greater than C2, C2 की वैल्यू मतलब 12 अगर आ गई है, अगर कहने का मतलब 50 आइटम्स में से कहाँ तक हो सकता है, अगर हम लोग 50 आइटम्स की बात करें, यहाँ से अगर हम लोग इसको ए पार्ट लिख लेते हैं, अगर थर्ड का ए, ठीक है, थर्ड का ए है ये, अगर मान लो कि आपका डिफेक्ट चालू होता है कंबाइंड सैंपल में C2 से बड़ा, यानी कि 13, 14, 15 से लेके कहाँ तक, कंबाइंड सैंपल की साइज कितनी है 50 तक, इतने डिफेक्ट्स अगर आपके आ गए हैं तो ये क्या है, ऑब्वियसली C2 से बड़ा है। अगेन क्या करोगे आप, रिजेक्ट the lot, 500 items को आप डिस्कार्ड कर दो। और यहाँ पे आप क्या करो, थ्री बी रूल था, उसके अंदर ये है अगर वो C2 से छोटा आ जाए कंबाइंड सैंपल, बट देखो क्या है, कब हम लोग लगा रहे हैं, जब 6 से तो ऑब्वियसली 6 से तो ज़्यादा ही है। कहने का मतलब ये है कि जब 6, 7, 8, 9, 10, 11, हम लोग इस स्टेप पे तभी गए हैं जबकि C1 से वो बड़ा है, 11 और 12 इतने ही डिफेक्ट्स हैं, तो क्या हो जाएगा ये अब इस केस में।